ہیلو فریνڈز, السلام علیکم आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी बहुती टेस्टी और डेलिशिस गाजर का हलवा बनाने की रेसिपी यह हलवा बहुती टेस्टी लगता है खाने में, जब आप इसे सेम इसे ट्रिक से बनाओगे तो आपका हलवा आप यह बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनके रेडी होगा तो चलिए से बनाना स्टार्ट करते हैं गाजर का हलवा बनाने के लिए यहां मैंने देड़ किलो गाजर ले लिया है इसे मैंने छील कर अच्छे से वाश कर लिया है चार से पाच बर सबी गाजर को मैंने कद्दू कच से ग्रेट कर लिया है गाजर का हलवा बनाने में में प्रोसेस यही है कि गाजर को कद्दू कच से ग्रेट किया जाए अब इसमें एक लिटर अमूल दूत फुल फैट यूज़ करेगे मैं यहाँ पर अमूल दूद का यूज कर रही हूँ, आप कोई से भी ब्रैंड का यूज कर सकते हो दूद आइट करने के बाद लोटू मीडियम फ्लेम पे इसे 20-25 मिनट तक कुक करना है ताकि दूद भी अच्छे से ड्राय हो जाए और गाजर भी गल जाए और बीच बीच में चम्मच चलाते रहना है ताकि गाजर नीचे लगेना 15-20 मिनट हो गए है, यहाँ गाजर 50% तक कुक हो चुकी है अभी हमें इसे और कुक करना है लोटू मीडियम फ्लेम पे 15-20 मिनट तक ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा दूद है वो ड्राय हो जाए यहाँ गाजर का पानी सूख गया है, अब उसमें 3 कप शक्कर एट कर लेगे शक्कर आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से कम साधा कर सकते हो शक्कर एट करने के बाद इसे और कुक कर लेगे आदे घंटे तक ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा मिल्क है वो भी अच्छे से ड्राय हो जाए और बीच-बीच में चम्मत चलाते रहना है दूद अच्छे से ड्राय हो गिया है अब हम एक मिनट के लिए ग्यास की फ्लेम को हाई कर देगे और इसे मिक्स करते वे लगातार इसे और एक मिनट तक कुक कर लेगे ताकि जो इसमें थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा दूद है वो भी ड्राय हो जाए अच्छे से यहां मैंने 50 गिरम काजू, बदाम और पिस्ता ले लिया इसे मैंने फाइन चॉप कर लिया है गाजर के हलवे को और भी जादा टेस्टी बनाने के लिए सबसे पहले 2 टेबल इस्पून देसी घी को गरम कर लेगे जब भी अच्छे से गरम वजाए तो इसमें 4-5 छोटी लाइची बीच में से कट करके एट कर देगे चोटी लाइची जब अच्छे से गरम हो जाए तो उसमें dry fruits एट कर देगे dry fruits के quantity आप कमसादा कर सकते हो अपने favorite dry fruits भी एट कर सकते हो इसे दो से तीन मिनट तक फ्राइ कर लेगे और उसे गाजर के हलवे में एट कर देगे और अच्छे से इसे मिक्स कर लेगे अब गैस की फ्लेम को लो कर देगे और उसमें सौगी राम मावा एट कर देगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेगे इससे मैंने अच्य से mix कर लिया है अब gas की flame को बन कर देगे देखिए याँ टेस्टी सा गाजर का हल्वा बन के ready है और इसमें बहुत फी अच्य गुश्बू आ रही है अब इसे surf कर लेते देखिए याँ टेस्टी गाजर का हल्वा बन के ready है आप लोग भी इसे जरूर ट्राइ कीजिए वीडियो अच्छी लगयो तो प्लीज इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए तो मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ ठैंक्स फॉर वाचिंग दा वीडियो अल्ला हाफिज